हेलो दोस्तों, नमस्कार। PARINAM ACADEMY to the point show में आपका स्वागत है। आज आपके पास फिर एक बेहतरीन टॉपिक के साथ आए हैं जो कि पेपर की दृष्टि में पूछे जाते हैं। ये कुछ धर्म हैं जिनकी स्थापना कब हुई थी, कौन इसके संस्थापक हैं और कब इनकी स्थापना हुई थी। पेपर में बहुत पूछे जाते हैं, जैसे पूछे जाते हैं ब्रह्म समाज की स्थापना किसी किसने की थी, किस सन में की थी। चलिए देखते हैं संस्थापक कौन कौन से हैं। सबसे पहले ब्रह्म समाज की ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने। किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। कब की थी? 20 अगस्त 1828 में। कब की थी? 20 अगस्त 1828 ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। उसके बाद आर्य समाज, आर्य समाज की स्थापना किस किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने 10 अप्रैल 1875 में। कब की थी? 10 अप्रैल 1875 में। दीन इलाही मनसबदारी प्रथा, इसका संस्थापक कौन है? अकबर। कौन है? अकबर, 1582 ईस्वी में। ठीक, उसके बाद भक्ति आंदोलन, इसके संस्थापक कौन है? रामानुज। कौन है इसके संस्थापक? रामानुज। कब? 1800 ईस्वी में। कब की थी संस्थापना? 1800 ईस्वी में। उसके बाद सिख, सिख धर्म के संस्थापक कौन है? सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव हैं। क्या है? गुरु नानक देव हैं। कब इन्होंने स्थापना की थी? 15वीं शताब्दी में। सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव, जिन्होंने 15वीं शताब्दी में इसकी स्थापना की थी। बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन है? बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध हैं। कब? ईसा पूर्व 6वीं शताब्दी में। कब की थी? ईसा पूर्व 6वीं शताब्दी में। जैन धर्म के संस्थापक कौन है? जैन धर्म के संस्थापक महावीर स्वामी हैं। कौन है? जैन धर्म के संस्थापक महावीर स्वामी हैं। इन्होंने ईसा पूर्व इन 6वीं शताब्दी में इसकी स्थापना की थी। पारसी धर्म के प्रवर्तक कौन है? इसके संस्थापक पारसी धर्म के जरथुष्ट्र हैं। कौन है? जरथुष्ट्र हैं। इन्होंने 3500 वर्ष पहले इसकी स्थापना की थी। आज से 3500 वर्ष पहले पारसी धर्म के स्थापना की थी। कौन? जरथुष्ट्र। शक संवत कौन के संस्थापक कौन है? कनिष्क। कौन है? कनिष्क। कब इन्होंने इसकी स्थापना की थी? 78 ईस्वी में। कब की थी? 78 ईस्वी में। मौर्य वंश का संस्थापक कौन है? मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य हैं। कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य। इन्होंने कब की थी? ईसा पूर्व 323 शताब्दी में।
कब की थी? 323 शताब्दी में। न्याय दर्शन के संस्थापक कौन है? न्याय दर्शन के संस्थापक गौतम है। कौन है? गौतम, ना कि गौतम बुद्ध। कौन है? गौतम। कब की थी? ईसा पूर्व छठवीं शताब्दी में। कब की थी इन्होंने? ईसा पूर्व छठवीं शताब्दी में। उसके बाद वैशेषिक, क्या है? वैशेषिक दर्शन, इसके संस्थापक कौन है? महर्षि कणाद हैं। कौन है? महर्षि कणाद। इन्होंने कब की थी? ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में। उसके बाद सांख्य दर्शन, इसके संस्थापक महर्षि कपिल हैं। इन्होंने इसके स्थापना कब की थी? ईसा पूर्व 301 शताब्दी में। कब की थी? 301 शताब्दी में। आगे और हैं, देखते हैं। उसके बाद क्या है? मीमांसा दर्शन। मीमांसा दर्शन की स्थापना किसने की थी? महर्षि जैमिनी ने। कब की थी? ईसा पूर्व 300 शताब्दी में। रामकृष्ण दर्शन, इसकी स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने की थी। कब? 1 मई अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में। उसके बाद, उसके बाद क्या है? योग दर्शन। योग दर्शन की स्थापना महर्षि पतंजलि ने की थी। ऐसा माना जाता है जब से जीवन चालू हुआ है तब से योग लोग करते हैं। ये लगभग लगभग 5000 साल पुराना मान्यता मानी जाती है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर हमारा ये टॉपिक अच्छा लगा हो, आपको उपयोगी हो, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिसके, जिससे आपको बेहतरीन बेहतरीन चीज़ें मिलती रहें आपकी परीक्षा की दृष्टि से। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।